Welcome to the class. आज हम देख रहे हैं कंप्यूटर science सब्जेक्ट और आज का चैप्टर है स्क्रैच। यहाँ पे आज सेशन थ्री में हम मोशन ब्लॉक्स के बारे में देखने वाले हैं। हमने आगे के सेशंस में देखे थे what is a stage, work space का मतलब क्या है, स्प्राइट्स का मतलब क्या है, ये सब हम लोगों ने देखा था, है या नहीं? Yes, so we have seen all of this in the previous sessions. और आज क्या देखने वाले हैं? ब्लॉक्स के बारे में देखने वाले हैं। हम लोगों ने पहले सेशन में we have already seen about, we have talked about instructions, है क्या नहीं? स्क्रैच एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है और उसका इंस्ट्रक्शंस के बारे में भी हम लोगों ने पढ़ा था। सो, ये ब्लॉक्स जो होते हैं they are built in instructions. Blocks क्या होते हैं? बिल्ट इन इंस्ट्रक्शंस होते हैं। सो, हर एक ब्लॉक के लिए हर एक ऑप्शंस रहता है, हर एक ब्लॉक के लिए हर एक वर्किंग रहता है, हर एक स्पेसिफिकेशंस रहते हैं। ऑलराइट, ये जो ब्लॉक्स होते हैं this will be instructing the character. ये ब्लॉक्स क्या करते हैं? कैरेक्टर को इंस्ट्रक्ट करते हैं। समझ में आया आपको? So what are we going to do? आज हम ये जो मोशन ब्लॉक्स हैं उसके बारे में देखने वाले हैं। पहले हमें पता होना चाहिए मोशन का मतलब क्या है। मोशन का मतलब है मूविंग। मोशन का मतलब है moving. So we have to know how are these blocks going to help the sprite move. So ये जो ब्लॉक्स होते हैं मोशन ब्लॉक्स, ये क्या कहते करते हैं? स्प्राइट्स को मूव करते हैं। द स्प्राइट्स, स्प्राइट्स का मतलब क्या है? जो कैरेक्टर्स हम लोगों ने देखा था वो किटन और बटरफ्लाई, डायनासोर, ये सब हम लोगों ने देखा था ना। All these are called as sprites. So ये स्प्राइट्स को जो ब्लॉक्स मूव करने के लिए हेल्प करते हैं उन्हें कहते हैं मोशन ब्लॉक्स। ओके, सो आज देखते हैं ये ब्लॉक्स कहां पे जाके ड्रॉप करना पड़ेगा। हमें तो पता है Scratch is a drag and drop programming. So drag करके कहां ड्रॉप करना है वो भी आज हम पढ़ने वाले हैं। ऑलराइट, सो चलो सेशन के अंदर। So we have the Scratch window ready by right now. हमें तो पता है स्टेज का मतलब क्या है और स्प्राइट का मतलब क्या है, ये सब हम लोगों को पता है। हम लोग तो नया वाला पेंट भी कर सकते हैं स्प्राइट्स और स्टेजेस। और आज क्या देखने वाले हैं, हम देखने वाले हैं ये स्क्रिप्ट पेन। इसका मतलब है स्क्रिप्ट पेन। स्क्रिप्ट पेन का मतलब है जो प्लेस में हम ब्लॉक्स को ड्रॉप करने वाले हैं।
अभी देखो stage is selection, no motion blocks. Stage select किया गया है, तो ब्लू कलर लाइन आप देख रहे हो ना, that is the stage being selected. Okay, so हमें क्या चाहिए, हम लोगों को कैरेक्टर ही मूव करना है, स्टेज तो मूव नहीं करेगा, है ना। सो मैं क्या करने वाली हूँ, click on sprite. Sprite click करने से देखो motion blocks, यहाँ पे लिखा है मोशन, इसका मतलब है मूव करेगा, है या नहीं? यस। सो मूव करना ब्लॉक्स, तो इतने सारे ब्लॉक्स हैं हमारे पास। Yes, so what are we going to do, हम लोग ये स्प्राइट को मूव करने के लिए ट्राई करने वाले हैं। समझ में आया आपको? सो मूव करने के लिए बहुत सारे ऑप्शंस हैं। First single option, the first option is going to be move block. ये जो आप देख रहे हो मूव ब्लॉक, इससे ही हम लोग करने वाले हैं। ओके, सो हमें तो पता है this is the script pane. Script pane का मतलब है you will drop, drag and drop the block here. So drag and drop कैसे करेंगे? क्लिक करो, ड्रैग एंड ड्रॉप करो। समझ में आया आपको? यस। सो मैं यहां पे देख चुकी हूं मूव 10 स्टेप्स। अभी तो 10 नहीं चाहिए, I if I want to give more steps मैं इसे एडिट भी कर सकती हूँ। कैसे? सोचो कि मैं 50 स्टेप्स मूव करने के लिए बोल रही हूँ। ओके, सो अभी तो नहीं मूव हो रहा है, कब मूव होगा? When you double click. देखा कुछ तो हटा, यहां पे था किटन, यहां पे आ गया। देखते हैं वापस, देखो डबल क्लिक करने से समझ में आ रहा है आपको? यस। अभी तो मुझे ये तो 50 steps on the right move कर रहा है, लेफ्ट मूव करने के लिए क्या करना पड़ेगा मुझे? एक्स में positive is on the right side, negative is on the left side. So plus 50 का मतलब है राइट में जा रहा है, सो लेफ्ट में जाना है तो क्या टाइप करना है मुझे? यस, वेरी गुड, माइनस 50। अभी डबल क्लिक करके देखो वापस पीछे जाएगा। Yes, see you are making the sprite move. Sprite तो मूव हो रहा है यहाँ पे और वहां पे, it is moving. So this is why this is called as a motion block. इसे क्या कहते हैं? Motion block. ओके, हमें तो पता है मूव कर रहा है। अभी सोचो कि मुझे एक पर्टिकुलर कोऑर्डिनेट पे जाना है। कोऑर्डिनेट का मतलब क्या है? प्रीवियस सेशन में हम लोगों ने देखा था। Yes, the value which represents the address of a location, जो लोकेशन स्टेज पे मेंशन करता है वो है कोऑर्डिनेट। देखो आपका माउस पॉइंटर ऐसे मूव करने से आपको कोऑर्डिनेट पता आएगा। मुझे यहां पे मूव करना है किटन को।
Okay, so देखो क्या है, वैल्यू कहाँ पे है। If I am gonna have this, आपको वैल्यू कहाँ पे देखना है, यहाँ पे देखना पड़ेगा आपको। देखो I want my kitten to move here, so coordinate का क्या है 160, 108। X का वैल्यू है 160, y का वैल्यू है 108। So I have another option which is called as go to. Go to 160 और दूसरा ऑप्शन है 108। ओके, ये जो 160, 108 है ये तो कोऑर्डिनेट को मेंशन करता है, इसलिए हम लोगों ने प्रीवियस क्लास में कोऑर्डिनेट के बारे में पढ़ा था। सो नाउ डबल क्लिक, देखो my kitten is gone there. अभी दूसरा ऑप्शन करना चाहती हूं तो माइनस कर सकते हैं और देखो, do you understand, this takes values of coordinates. जो लोकेशन का वैल्यू होता है वो ये लेता है एक्स और वाई। समझ में आया? So go to will take x and y value of the position. Stage के अंदर जो एक्स एंड वाई आप मेंशन कर रहे हो वहां पे जाके बैठेगा। समझ में आया? So this is go to, ये है गो टू ब्लॉक। आज सो देखो कि if I want for example मुझे सिर्फ मूव करना है 10 स्टेप्स, यहां से 10 स्टेप्स मूव करना है और यहां पे जाना है, कहां पे 170, 102 पे जाना है। If I want the cat to move 10 steps first and then go here, मैं दो इंस्ट्रक्शंस को देख सकती हूँ। कैसे दूंगी? मुझे तो पता है मूव करना है तो मूव 10 स्टेप्स ड्रैग करके ड्रॉप करना है, वो तो मैं कर चुकी हूँ। और उसके बाद क्या करना पड़ेगा, एक पर्टिकुलर पोजीशन के जाने के लिए कौन सा ब्लॉक यूज करना पड़ेगा? Go to, very good. So go to को क्या करते हैं हम अभी? Now go to will have the values of 170 and minus 102. So go to को क्लिक करके ड्रैग करना है और वेरी वेरी इंपॉर्टेंट थिंग, आपको इससे इस पे फिक्स करना पड़ेगा। फिक्स नहीं करोगे तो इट विल नॉट रन, सिर्फ एक ही रन होगा। फिक्स करने से ही दोनों इंस्ट्रक्शंस एक साथ रन होंगे। फॉर एग्जाम्पल क्या था वैल्यूज 170 और दूसरा था माइनस 102, है ना? सो, जब कभी आप फिक्स करते हो, जब ये फिक्स हो जाता है उसका मतलब है after this instruction is done please do this instruction. समझ में आया आपको? सो डबल क्लिक कर रही हूं, फटाफट हो गया, मूव 10 स्टेप्स किया और वापस यहां पे आ गया। अगर if I am going to do this, सिर्फ ये रन होगा क्योंकि दूसरा इंस्ट्रक्शन है वो बहुत दूर है। Only if I double click on this after this is clicked, okay, only after this is fixed, ये जो इंस्ट्रक्शन दोनों के एक के साथ फिक्स हुआ है तभी इट विल वर्क प्रॉपरली।
समझ में आया आपको? मैं यहाँ पे 100 दे रही हूँ। ओके, पहले तो it has to move 100 steps and come back to this position. देखो वहां पे ही देखते ही रहो स्टेज पे, then only you can see the difference. Okay, क्यों नहीं दिख रहा है आपको? क्योंकि बहुत फास्ट है ये, बहुत बहुत फास्ट है। देखो मूव 100 स्टेप्स हुआ, अभी तो मूव 100 स्टेप्स के बाद वापस यहाँ पे आ रहा है। So this is the second instruction. हमें ये फर्स्ट इंस्ट्रक्शन क्यों नहीं दिख रहा है? क्योंकि both the instructions are very very fast. समझ में आया आपको? सो, यहाँ पे आप एक नया वाला ब्लॉक यूज करेंगे, इवेंट्स में रहेगा, कंट्रोल में रहेगा, उन्हें कहते हैं वेट ब्लॉक। ये जो वेट ब्लॉक है, दिस विल वेट. एक इंस्ट्रक्शन के बाद आपको 3 सेकेंड्स वेट करना है, तो वेट करने के बाद दिस विल वर्क. अभी देखो वेट किया, वापस आया, वेट किया, 1 2 3, वापस आया। Okay, so this will help us in seeing every single instruction clearly. समझ में आया? सो मोशन ब्लॉक समझ में आया आपको? मूव ब्लॉक और गो टू ब्लॉक, यस। इसमें दूसरा ऑप्शन है जो है मूव टू माउस पॉइंटर। जहां भी मैं माउस पॉइंटर को लेके जा रही हूं वहां पे कैट आएगा। देखना है आपको, डबल क्लिक करो, माउस पॉइंटर कहां पे था? Okay, so every time wherever your mouse pointer is, सोचो कि माउस पॉइंटर यहाँ पे है, मैं डबल क्लिक करने से देखो बाहर आ रहा है। You understand? So whenever you move the mouse pointer, wherever you move the mouse pointer, वहां पे वो आ जाएगा। सो, कितना ब्लॉक्स देखे थे आज हम लोग? मूव ब्लॉक देखे हैं, गो टू ब्लॉक देखे हैं और गो टू माउस पॉइंटर भी देखे हैं, है या नहीं? यस। और वेट ब्लॉक देखे क्योंकि हम लोगों को इंस्ट्रक्शंस विजिबली नहीं दिख रहा था, सो वेट ब्लॉक भी हम लोगों ने क्रिएट किया था, है ना? Yes. So this is about motion blocks. Motion blocks में और कुछ ज्यादा है, वो सब आगे के सेशंस में हम लोग देखेंगे। ओके, सो पहला वाला है मूव ब्लॉक। मूव ब्लॉक क्या करेगा? नंबर ऑफ स्टेप्स आगे और पीछे जाएगा, है ना? यस। गो टू क्या करेगा? It will go to a particular position. आपको जो कोऑर्डिनेट है वो कोऑर्डिनेट पे वो जाएगा। ओके, समझ में आया आपको? So what did we learn today? We have seen about move block, go to block and wait block. So आगे के सेशंस में we'll see more about the motion blocks. Until then, bye bye.